हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं कि सब लोग अच्छे होंगे और एकदम अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं बच्चे सारे आप बच्चों का जो है स्वागत कर रहा हूं Abhipsa Education For excellence के एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में। चलिए बच्चों, हम जो है नई सुबह के साथ, नई उमंग के साथ, नए जोश के साथ जो है नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। देखो बच्चे, हम चैप्टर की शुरुआत तो है Lecture 1 से स्टार्ट कर चुके हैं, लेकिन वो तो हमारे फंडामेंटल्स थे, वो तो हमारे बेसिक्स थे। आज बच्चे हम लोग जो है 5 नंबर पर डायरेक्ट जो है प्रहार करने वाले हैं, उस पर जो अटैक करने वाले हैं। ध्यान से सुनना बच्चे, वो 5 नंबर कहां से आते हैं सर? वो 5 नंबर ना बेटा आप लोग को जो गैल्वेनिक सेल, गैल्वेनिक सेल जिसे विद्युत रासायनिक सेल बोला जाता है, यहां से डायरेक्ट 5 नंबर के क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। तो सारे बच्चे क्या करेंगे भैया, एक काम पहले कर लेंगे। क्या काम भैया? वो जो है आप पहले पेन पेपर कॉपी लीजिए और वहां पे प्रॉपर बच्चे आप लोग लाइन बनाइए। मैं सारे डायग्राम आपको जो है फ्लो बनाते जाऊंगा, बनाते जाऊंगा, ड्रॉ कराते जाऊंगा और साथ ही साथ बच्चे मेरे साथ ही साथ आप लोग भी ड्रॉ करते जाइएगा, बनाते जाइएगा, जिससे आपका टाइम बचेगा और सीखने में बच्चे आपको जो है बहुत इजी होगा, जल्दी होगा। ठीक है बच्चे, क्लियर है सारे बच्चों को? चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं भैया। हमारा जो Lecture 1 था बेटा वो हमारे फंडामेंटल से, आज Lecture 2 जो है हम लोग करने वाले हैं, जो कि भैया विद्युत रासायनिक सेल के ऊपर होने वाला है। ठीक है बच्चे, चलिए फटाफट से इसमें तोड़ा फोड़ी मचाते हैं बच्चे, ध्यान से देखना भैया। अपन जो है आज पढ़ने वाले हैं गैल्वेनिक सेल। इसी सेल को बच्चे हम लोग जो है बोर्ड में अगर पूछे कभी भी क्या होगा गैल्वेनिक सेल का जो है बच्चे पूरा सचित्र वर्णन कीजिए, ऐसा क्वेश्चन आए, ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आए तो इजीली आप इसको डिफाइन कर पाओगे, इजीली लिख पाओगे। अगर आपको कभी बोल दे एग्जाम में, अगर कभी आपको बोल दे एग्जाम में, क्या बोल दे भैया, क्या बोल दे, देखो दे डैनियल सेल बोल दे। क्या डैनियल सेल, डैनियल सेल क्या होता है, इसकी संरचना बताइए, इसकी संरचना बता दीजिए, तो आप बिल्कुल बता देना। यही जो रासायनिक सेल है, यही जो, यही जो गैल्वेनिक सेल है बेटा, ये क्या होने वाला है, डैनियल सेल भी इसी को बोलते हैं। डैनियल सेल भी यही चीज है बच्चे, ठीक है, डैनियल सेल। दूसरी जो चीज बच्चे, दूसरा जो नाम आपको याद रखना है वो क्या है, वोल्टिक सेल। वो क्या बच्चे, वोल्टिक सेल। वोल्टिक सेल कभी आपको बोले वोल्टिक सेल क्या है, तो आप लोग बता देना वोल्टिक सेल कुछ नहीं बच्चे, कुछ नहीं, यही जो गैल्वेनिक सेल है ना, इसी के ही नाम है वोल्टिक सेल, ठीक है, इसी के ही नाम है वोल्टिक सेल। क्लियर सारे बच्चों को क्या नाम रखना है आपको, डैनियल सेल, वोल्टिक सेल, ठीक है, Daniell cell, voltaic cell, galvanic cell तो नाम पता है अपन को। अगर विद्युत रासायनिक सेल क्वेश्चंस में आए, विद्युत रासायनिक सेल को भैया सचित्र वर्णन कीजिए, ऐसा क्वेश्चंस के अंदर आए बच्चे एग्जाम में, तो आपको यही जो मैं बताने वाला हूं वही कंसेप्ट लिख के ही आना है। ये ना बच्चे, ये मैं बता दूं, इसकी जो पॉसिबिलिटी है, इसकी जो पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी मतलब भैया इसकी जो आने की संभावना है बेटा 90% होगी। कितनी बच्चे, मैंने बोल दिया 90% होगी, क्योंकि ये मैक्सिमम टाइम पूछा गया है, मैक्सिमम टाइम एग्जाम्स में पूछे गए हैं, या फिर ये क्वेश्चंस पूछा है, या सी, या फिर इस क्वेश्चन से रिलेटेड न्यूमेरिकल जो आंकिक प्रश्न है ये पूछे गए हैं। सारे बच्चों को क्लियर है? चलो भैया अब इसको फोड़ा फाड़ी मचाते हैं, जल्दी से इसे तोड़ फोड़ लगाते हैं। भैया ध्यान से सुनना, मजा आएगा। कंसेप्ट मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर बहुत गजब तरीके से फील कराया हुआ है कि भाई कि हमारे पास एक कंटेनर है, एक डब्बा रखा हुआ है, इस कंटेनर में अगर मैं जो है कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन डाल दूं, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन डाल दूं, और कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन डालने पर बच्चे उसका जो कलर होता है वो ब्लू कलर का होता है। सारे बच्चों को पता है, यस एंड नो भैया लिख दो कमेंट सेक्शन में, सारे बच्चों को क्लियर होगा, ठीक है। मैंने लास्ट लेक्चर में बताया भी हुआ है। अब कॉपर सल्फेट का जो सॉल्यूशन होता है वो ब्लू कलर का होता है, नीले रंग का होता है। और क्यों नीले रंग का होता है सर, इसके पीछे का रीजन बता दो भैया। तो आप लोग भैया जान लो, सिंपल से कॉपर जो होता है बच्चे जब ये डिसोसिएट होगा तो कॉपर टू प्लस चार्ज देगा, कॉपर टू प्लस चार्ज देगा और SO4 देगा भैया, SO4 माइनस चार्ज रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से कॉपर टू प्लस चार्ज देगा और यही कॉपर टू प्लस चार्ज के ही कारण, कॉपर टू प्लस चार्ज के ही कारण क्या होगा बच्चा, ये जो सॉल्यूशन है कॉपर सल्फेट का वो क्या होता है, ब्लूइश कलर का होता है, नीले रंग का होता है। क्लियर सारे बच्चों को बहुत गजब तरीके से क्लियर होगा, उम्मीद कर रहा हूं। अब देखो बच्चे, इस कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में अपन क्या डिप कर दिए, क्या डाल दिए, जिंक का रॉड डाले। क्या बच्चे देखो, जिंक का रॉड डाले, जो कि मैंने रेड कलर से इधर लिख दिया भैया, रेड कलर से पेंट कर दिया है। अब जिंक का रॉड में जब डाला तो यहां पे कुछ क्रियाएं होने लगी, कुछ अजूबे होने लगे, जो कि मजा आने वाले वो अजूबे पढ़ने में, ठीक है। अगर ये कंसेप्ट समझ गए तो आपके पांच नंबर आपको जो है इजीली मिल पाएंगे बच्चे, ठीक है। ये कंसेप्ट समझना है बस अपन को, ध्यान से देखना, मजा आएगा, एकदम फील कराऊंगा कंसेप्ट। देखो बच्चे, ठीक है, ये जिंक का रॉड मैंने जब कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर डिप किया तो भैया ये जिंक का जो रॉड है ना, ये क्या हो गया, ऑक्सीडाइज होना स्टार्ट हुआ। क्या हुआ, ऑक्सीडाइज, ऑक्सीकृत होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। जब ऑक्सीकृत में अपन ने पढ़ा हुआ है, यहां से भैया क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है निकल जाएगा, इलेक्ट्रॉन बच्चे क्या हो जाएगा, ऑक्सीकृत का मतलब इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, इलेक्ट्रॉन को यहां से भगा देंगे अपन। जब भगेगा इलेक्ट्रॉन, किसको छोड़ के भैया, इस रॉड को छोड़ के इलेक्ट्रॉन जाएगा, तो हाँ कहीं पे भी तो जाना चाहिए ना भाई, चाहिए चाहिए, वो बात का कंसेप्ट है। अभी फिलहाल यहाँ पे ध्यान दो भैया कि भैया जो हमारा जो जिंक का रॉड है ना बच्चे, जिंक का रॉड में इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इस जो सॉल्यूशन के अंदर तो नहीं आ पाएगा, सॉल्यूशन के अंदर नहीं आ पाएगा। देखो इस सॉल्यूशन के अंदर नहीं आ पाएगा तो आएगा कौन, तो आएगा कौन, तो आएगा बच्चा हमारा क्या, zinc, zinc two plus charge. क्या आएगा, zinc two plus charge. Electron जब निकलता है तो क्या होता है, जिंक टू प्लस चार्ज बनेगा, जो कि मैं यहां पे लिख रहा हूं बच्चे, सारे बच्चे एकदम जो है कॉपी के अंदर इसको नोट कीजिएगा अभी के अभी, बेटा अभी के अभी इसको नोट करो, ठीक है। मैंने क्या बोला भैया कि बच्चे ध्यान से देखो, हमारा जो जिंक था सर, बिल्कुल बच्चे जिंक था ना, वो जिंक क्या हो गया, दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, इस तरीके से दो इलेक्ट्रॉन निकाला और निकालने के बाद ये क्या बना दिया, जिंक टू प्लस चार्ज बना दिया।
समझ में आया? जिंक टू प्लस चार्ज बना दिया। अब जिंक टू प्लस चार्ज बनाया तो मैं बोल सकता हूं क्या बच्चे, जहां से इलेक्ट्रॉन जिस प्रक्रम में, जिस प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन निकलती है, तो मैं इसको बोल दूं ऑक्सीडेशन हो रहा है इधर, तो सारे बच्चे लिख दो भाई क्या होने वाला है, ऑक्सीडेशन होने वाला है, मतलब ऑक्सीकरण की क्रिया यहां पे होने वाली है, ऑक्सीकरण की क्रिया यहां पे होने वाली है। जब ऑक्सीकरण की क्रिया होने वाली बच्चे, तो मैं बोल दूं कि यहां पे हाफ ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्या बच्चे, हाफ ऑक्सीडेशन हो रहा है, अर्ध ऑक्सीकरण की प्रक्रम हो रही बच्चे यहाँ पे, क्लियर है। अब देखो बच्चा, यहाँ पे पहली प्रोसेस तो यहाँ ऑक्सीकरण की हो गई, अब दूसरी प्रोसेस में ध्यान दो बच्चा, ठीक है। अगर मैं कॉपर की बात करूं, ये जो कॉपर है, ये कॉपर है, दो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है यहां से, दो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तो निकल के जाएगी कहां? क्या बोला मैं, दो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो निकल के जाएगी कहां? कहीं पे इधर मीडियम नहीं है भैया, ठीक है, कोई भी तार नहीं लगी है, कोई भी यहाँ पे कोई भी कुछ कनेक्ट नहीं है, सिर्फ हम लोग रॉड डाल दिए, तो जाएगी कहां? उसको क्या करेगा बच्चा, जो कॉपर टू प्लस चार्ज है ना, उसको ले लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, बोलेगा मैं रख लूंगा भाई तेरा टू प्लस चार्ज। क्या बोलेगा, मैंने जो सॉरी टू प्लस चार्ज नहीं यार, टू प्लस चार्ज जो रहेगा कॉपर का, वो क्या बोलेगा, मैं आपके दो इलेक्ट्रॉन रख लूं क्या? तो बोलेगा भाई रख ले। क्या बोलेगा, रख ले। तो रख लेगा तो क्या होगा भैया, सिंपल सी बात है, copper two plus charge, copper two plus charge, जब दो इलेक्ट्रॉन भैया जो रिलीज हो रहा है, वो रिलीज हो रहा है, तो उसको एक्सेप्ट कर देगा, एक्सेप्ट करेगा, ग्रहण करेगा। जब ग्रहण किया तो ये जो कॉपर टू प्लस प्लस चार्ज किसमें कन्वर्ट हो गया, कॉपर जो है मेटल के अंदर कन्वर्ट हो गया, कॉपर के अंदर कन्वर्ट हो गया, कॉपर एलिमेंट में कन्वर्ट हो गया। क्लियर बच्चों को, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस होगा बेटा, जहां पे जिस जो है प्रोसेस के अंदर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया जाता है, ग्रहण किया जाता है, उस प्रोसेस को अपन बोलते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं बेटा रिडक्शन। उस प्रोसेस को बोलते हैं बेटा रिडक्शन। वो भी कैसा, हाफ रिडक्शन। वो भी कैसा बच्चे, हाफ रिडक्शन। सारे बच्चों को क्लियर है, मैंने लास्ट लेक्चर में बहुत गजब तरीके से बच्चे पढ़ाया हुआ है। अगर जिन बच्चों को ये चीजें नहीं समझ आई होगी तो मेरे प्यारे बच्चों आप क्या कीजिए, लास्ट वाला जो लेक्चर था, लेक्चर नंबर वन, जो चैप्टर नंबर थ्री का जो लेक्चर नंबर वन था बेटा, उसको जाके आप लोग बहुत अच्छे तरीके से देखिएगा, ज्यादा लेक्चर लंबा नहीं है। आप लोग को बच्चे अगर वो कंसेप्ट समझ आएगा तभी यहाँ पे आप लोग बच्चे प्रहार करने के लिए रेडी हो पाओगे, ठीक है, प्रहार करने के लिए रेडी हो पाओगे। समझ में आया बात भैया? चलो स्टार्ट करते हैं भैया। देखो जो हमारा जिंक जो था बच्चे, जो जिंक था, अगर मैं इसको जो है अच्छे से लिखना चाहूं, जिंक टू प्लस चार्ज ऐसे बनेगा, ठीक है, और मेरा तो ये इलेक्ट्रॉन कट हो जाएगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन कट हो जाएगा, तो क्या बनेगा, zinc two plus charge, zinc two plus charge, और क्या हो रहा है, कॉपर, कॉपर में कन्वर्ट हो रहा है, कॉपर में कन्वर्ट हो रहा है। क्लियर, क्लियर, सारे बच्चों को क्लियर। तो ये जो प्रोसेस पूरा हो रहा है ना बच्चा, ये जो पूरा ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, जो जिन प्रोसेस को मैं बोलूंगा, जहां पे, जहां पे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की प्रक्रिया साथ साथ होती है, वहां पे बोलेंगे बच्चों वो Redox अभिक्रिया हो रही है, Redox अभिक्रिया हो रही है। ये तो हम लोग लास्ट लेक्चर में पढ़े हुए थे। अब यहाँ पे जो सीखने वाली चीज है बच्चे, जो सीखने वाली चीज है, जो आपको फंडामेंटल्स बताएगी, जो आपको फंडामेंटल्स बताएगी, वो उसके बारे में बात कर रहा हूं। ध्यान से देखना बच्चे, या ध्यान से देखो इस डायग्राम को, यही डायग्राम पांच नंबर देगी आपको, ध्यान से देख लो भैया, ठीक है। देखो ये जो जिंक का जो रॉड था पूरा का पूरा, अगर मैं इसको, इस सेटअप को मैं कर दूं, एक्सपेरिमेंट करेंगे, जब एक्सपेरिमेंट करेंगे तो यहां से क्या निकलेगी, ऊर्जा निकलेगी, एनर्जी निकलेगी। यहां से क्या निकलेगी, एनर्जी निकलेगी। सबसे पहले मैं ऑब्जर्वेशन की बात करूं बेटा, सबसे पहले ऑब्जर्वेशन की बात करूं तो सबसे पहले ऑब्जर्वेशन क्या हुआ कि जब ये copper two plus, sorry copper two plus चार था, इलेक्ट्रॉन लिया तो इसका जो नीला रंग था वो नीला रंग जो है फीका होने लग गया था, फीका होने लग गया था। और फीका होने के साथ साथ ना बच्चे, फीका होने के साथ साथ इसके आसपास जो है ऐसे जो है ब्लैकिश कलर के, सॉरी ग्रेइश कलर के, ठीक है, ब्लैकिश नहीं बोल सकते, ग्रेइश कलर के, ग्रेइश करके भूरे रंग के जो है ऐसे अवक्षेप मिल गए। अवक्षेप नहीं बोलेंगे बच्चा, अवक्षेप नहीं बोल सकते इसको, हम बोल सकते हैं यहाँ पे जमावड़ा हो गया रॉड के आसपास जो है ऐसे ब्लैक, ब्लैक कलर के, ठीक है, ब्लैक या फिर ग्रेइश कलर के बच्चे क्या हो गए, जमावड़ा हो गए इधर, ठीक है, क्या हो गए, जमा हो गए। ये बात सारे बच्चों को क्लियर है। दूसरी बात, ठीक है, जो हमारा ब्लू कलर था, जो हमारा ब्लू कलर था बेटा वो क्या हो गया, ग्रे कलर में चेंज हो गया। दूसरी बड़ी बात बच्चे, दूसरी बड़ी बात हमको याद रखनी क्या चीजें है कि भाई जब हम कॉपर को रॉड को हम मोटा वाला कॉपर रॉड डाले थे, लेकिन जो है ये सारे प्रोसेस होने के बाद जो है ये जो कॉपर रॉड है इसमें क्या हो गया, वेट में कमी आ गई, जो कि अपन लास्ट लेक्चर में बात किए हुए कि वेट में क्या हो गई, कमी आ गई, वेट में बच्चे कमी आ गई, ठीक है, कमी आ गई, वेट में कमी आ गई, ठीक है। तो वेट में कमी क्यों आई, क्योंकि ये जो यहां से इलेक्ट्रॉन निकल गया तो भैया ये जो हमारा मोटा सा रॉड दिख रहा है, ये जो रॉड दिख रहा है जिंक का रॉड, ये क्या हो गया, थोड़ा पतला हो जाएगा, थोड़ा पतला हो जाएगा। मैं बताऊंगा कैसे होगा, ठीक है, फिलहाल आप जान लो कि पतला हो जाएगा, मतलब वेट में क्या हो जाएगी बच्चे, कमी आ जाएगी। दूसरी बात, तीसरी बात आपको यहाँ पे याद रखने वाली चीज है बच्चे कि कॉपर जब इस पर डालेंगे, ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या बच्चे, तीसरी बात अपन को याद रखने वाली बात यहाँ पे कि यहाँ से जब प्रोसेस होगा तो हमको क्या मिलेगी, एनर्जी नहीं मिलेगी, एनर्जी मिलेगी, क्या मिलेगी भैया, ऊर्जा मिलेगी, ऊर्जा। लेकिन क्या आप ही सोचो भाई साहब, लेकिन आप ही क्या, आप ही सोचो, इस प्रोसेस को मैं जब करूंगा तो यहां से मैं ऊर्जा को यूज कर पाऊंगा क्या, यहां से मेरे को आग तापना है क्या, जो उष्मा निकलेगी उससे मैं कहीं आग तापूं, क्या करूं, कोई यूज नहीं है इसका भैया, क्या है, कोई यूज नहीं है, बस हमको प्रोसेस समझना है अभी, इसका कोई यूज ही नहीं है, जहां से ये ऊर्जा निकलेगी इसका कोई यूज ही नहीं कर पाएंगे अपन, ठीक है। तो इसका, इस प्रोसेस का मतलब ही क्या, तो भैया मतलब ही क्या, तो अभी समझाते हैं मतलब क्या है बच्चे। यही हमारा क्या फंडा है, इसी फंडे को यहां से जो ऊर्जा निकल रही है बेटा, क्या निकल रही है, ऊर्जा निकल रही है, ठीक है, एनर्जी जो निकल रही है उसी एनर्जी को हम लोग करेंगे भैया कन्वर्ट, क्या करेंगे, कन्वर्ट। और उसी प्रोसेस में बात करेंगे भैया, उसी प्रोसेस को बोलेंगे हम Electrochemical Cell. क्या बोलेंगे बच्चे, Electrochemical Cell, विद्युत रासायनिक ऊर्जा, यही पढ़ रहे अपन, विद्युत रासायनिक ऊर्जा, ठीक है। तो हेडिंग डालो भैया, फटाफट हेडिंग डालो। आज के जो है हमारा जो है प्रहार करने वाला टॉपिक जो है पांच मार्क के लिए, पांच अंक के लिए बेटा क्या है, विद्युत रासायनिक ऊर्जा, विद्युत, विद्युत रासायनिक विद्युत रासायनिक ऊर्जा, विद्युत रासायनिक ऊर्जा। देखो भैया विद्युत रासायनिक ऊर्जा अपन पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Electrochemical Cell, विद्युत रासायनिक सेल या फिर विद्युत रासायनिक, सॉरी ऊर्जा नहीं बोल सकते इसको, विद्युत रासायनिक सेल बोलेंगे। विद्युत रासायनिक सेल, ऊर्जा की बात नहीं हो रही भैया, इधर सेल की बात हो रही है, ठीक है, तो सेल की बोलेंगे, ठीक है। बच्चे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में लिखना स्टार्ट करने का, अरे सर अपन तो ऊर्जा नहीं पढ़ रहे हैं सेल पढ़े, तो बिल्कुल बच्चे सेल पढ़ रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। चलो देखो भैया विद्युत रासायनिक सेल की मैं बात करूं, इसी को डैनियल सेल, वोल्टिक सेल या फिर बच्चे हमको क्या बोल दे गैल्वेनिक सेल, ऐसे बोला जाए तो कोई यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होएगा, ठीक है। विद्युत रासायनिक सेल, डैनियल सेल कोई भी बोल सकते हैं, या फिर कभी कभी ना बच्चे एग्जाम्स के अंदर आपको पूछा जाता है, कैसे पूछा जाता है, जो जिंक है, जिंक, जिंक को बेटा जिंक टू, जिंक क्या था टू प्लस चार्ज में, और क्या था बच्चे अपन जो है कॉपर टू प्लस चार्ज को, ठीक है, कॉपर टू प्लस चार्ज को कॉपर में कन्वर्ट कर रहे थे ना, कॉपर में कन्वर्ट कर रहे थे, ध्यान से देखना यहाँ पे, यहाँ पे जब वही सारे प्रोसेस हो रहा था तो इस वाले जो इसका नाम दे देगा और इसको सेल को, इस सेल को भैया नाम नहीं देगा, इस सेल का क्या करेगा, नाम नहीं देगा। अब नाम नहीं तो इसको जो सिर्फ डिफाइन करके बोलेगा, इस सेल को सचित्र वर्णन करके समझाइए, तो आप बता ही सकते हो किस सेल में हो रहा है, विद्युत रासायनिक सेल के अंदर हो रहा है, किसमें हो रहा है बच्चे, विद्युत रासायनिक सेल में हो रहा है। देखो ध्यान से, हमारा जो क्या है विद्युत रासायनिक सेल ही आजकल कॉन्सेप्ट है। क्लियर, समझ में आया, मजा आया, चलो बढ़ते हैं भैया फटाफट, ठीक है। एक बात समझ लो बच्चे, एक बात आप लोग समझ लो, ये विद्युत रासायनिक सेल जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो भले ही आपका ये जो लेक्चर है लंबा जाए, ठीक है, भले ही आपका ये लेक्चर लंबा जाए, लेकिन आप क्या करिए, भले इसको पार्ट वाइज डिवाइड करके पढ़ लो, जैसे भी पढ़ लो, जैसे आपको जो है सुविधा पड़े, ठीक है। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि एक साथ सारी चीजें पढ़ो जिससे कंसेप्ट आप जो है अच्छे से रिटेन कर पाओ, ठीक है, अच्छे से समझ पाओ। तो देखिए बच्चों, इसको भले करने में मेरे को टाइम लगे, लेकिन ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसलिए मैं आपको यहाँ पे पूरे फंडामेंटल्स बता रहा हूं। यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये चीजें जो होती है, ये जो सेल होता है वो कैसे ड्रॉ होती है, ये कैसे ड्रॉ होती है, कैसे बनती है, इसके बारे में भी बताऊंगा। ध्यान से सुनो बच्चे, मजा आएगा बाबा भी, ठीक है, मजा आएगा। देखो बच्चे, अपन जो सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहले क्या बात करेंगे, जैसे कि अपन ने अभी अभी, ठीक है, अपन ने अभी अभी यहाँ पे देखो ये पूरा का पूरा जो वर्णन किया था, इस सेल को अपन जो यूज नहीं कर पाते, ठीक है। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, बड़ा जुगाड़ बनाया। जुगाड़ क्या था भैया, उन्होंने जहां पे ऑक्सीडेशन की जो प्रक्रिया थी, बच्चे ध्यान से देखा, ये Oxidation Reduction एक ही डब्बे के अंदर हो जा रही थी, इस डब्बे को क्या कर दिया, अलग अलग कर दिया। क्या कर दिया, अलग अलग कर दिया। और कैसे अलग अलग किया भैया, ध्यान से देखो, यहाँ पे मैंने अलग अलग करके एक एक डब्बे बना लिए हैं बच्चे, ध्यान से देखो। इस डब्बे के अंदर ना भैया, इस वाले डब्बे के अंदर क्या होने वाला है, कॉपर सॉरी जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन होने वाला है। क्या, जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन। और इस डब्बे के अंदर जो नीला कलर का दिख रहा है बेटा, वो क्या है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है। क्या है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है। क्लियर ये सारे बच्चों को। अब देखो भाई, इस जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर, विलयन के अंदर, ठीक है, विलयन के अंदर अपन क्या डाले, जिंक जो है, जिंक का रॉड लगा दिए। क्या बच्चे, जिंक का रॉड लगाए हैं, जिंक का इलेक्ट्रोड भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जिंक का रॉड लगाए। अब यहाँ पे जो कॉपर सल्फेट की साइड पे कॉपर का रॉड लगा दिए, क्या बच्चा कॉपर का रॉड लगाए। क्लियर सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हुआ होगा। ध्यान से, ध्यान से समझना बच्चे, इसको ध्यान से ही समझना, ठीक है, ज्यादा हड़बड़ी नहीं करेंगे अपन। ध्यान से देखो, जिंक का रॉड, कॉपर रॉड, कॉपर के सॉल्यूशन के अंदर कॉपर रॉड, जिंक के सॉल्यूशन के अंदर जिंक का रॉड। क्लियर सारे बच्चों को। अब मेरे को ये बता दो भाई साहब, आप लोग ये बता दो कि यहाँ पे क्या हो रहा था। देखो भाई साहब यहाँ पे क्या हो रहा था बच्चे, देखो कि भैया एक सॉल्यूशन के अंदर, ठीक है, एक सॉल्यूशन जो हमारा क्या था, कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर जो हमारे जब क्या दिया जिंक का रॉड डाले तो यहाँ पे Oxidation Reduction जो है एक साथ हो रही थी, मतलब इलेक्ट्रॉन जो है निकल भी रहा था, ठीक है, उसको एक्सेप्ट भी कोई कर रहा था, ठीक है, एक्सेप्ट निकल भी रहा था, एक्सेप्ट भी कर रहा था, ये प्रोसेस अपन को समझ आया। लेकिन यहाँ पे जब इलेक्ट्रॉन निकलेगी, देखो इस सॉल्यूशन के अंदर जब इलेक्ट्रॉन निकलेगी, जिंक के रॉड के अंदर से जब इलेक्ट्रॉन निकलेगी तो जाएगी कहां, इसके अंदर तो नहीं आ पाएगी, लेकिन जाएगी कहां, ठीक है, उसको जाने के लिए हमको कुछ ना कुछ जुगाड़ बनाना पड़ेगा, और वो जुगाड़ का नाम था भैया तार। कि उस जुगाड़ का क्या नाम था, तार। तार मतलब भैया हम जो है एक यहाँ पे क्या लगा देंगे भैया, एक परिपथ बनाएंगे। ध्यान से देखना बच्चे, इस तरीके से मैं एक परिपथ बना देता हूं, ठीक है, और इस परिपथ के रास्ते पर बेटा, इस परिपथ के रास्ते पर क्या लगा दिया, एक जो है बल्ब लगा दिया। क्या लगाया बच्चे, एक जो है बल्ब लगाया। बल्ब क्या था बच्चे, बल्ब हमको क्या बताता, बल्ब हमको ये बताता कि भाई कि भाई ये जो हम बना रहे हैं जुगाड़, ये जुगाड़ जो है एक्चुअल में चलेगा कि नहीं चलेगा, वो इंडिकेट करता। इसलिए यहाँ पे अपन क्या लगा दिए, एक वोल्ट मीटर भी बोल सकते हो, कई बुक्स में बेटा ये वोल्ट मीटर भी रहता है, ठीक है, कई बुक्स में बल्ब भी रहता है, मैं यहाँ पे बल्ब लेके चल रहा हूँ। क्लियर सारे बच्चों को, वोल्ट मीटर भी रहेगा तो वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर भी यहाँ पे बता सकता है, ठीक है, ये सारे बच्चों को क्लियर है। अब बच्चे यहाँ पे ध्यान से देखना, इस तरीके से मैं बल्ब लगाया, जब बल्ब लगाया बीच में तो यह यहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा, इलेक्ट्रॉन जब निकलेगी तो इलेक्ट्रॉन निकलेगी तो ये बल्ब जलेगा, जिससे हमको पता चल जाएगा कि हम जो यहाँ पे काम जाम कर रहे हैं, जो केमिकल एनर्जी निकाल रहे हैं, ठीक है, केमिकल एनर्जी से जो विद्युत ऊर्जा जो बना रहे हैं बेटा, वो जो है वो जो है एक्चुअल में बन पाएगी कि नहीं बन पाएगी, किसके जरिए पता चल गया, इस बल्ब के जरिए पता चल जाएगा। क्लियर समझ में आया, ठीक है। तो देखो बच्चे यहाँ ध्यान से सुनते रहना, ठीक है। अब जो है एक्चुअल फंडे के ऊपर आते हैं, ध्यान से सुनते रहना बच्चे, ठीक है। हमारा जो ताम झाम है अब स्टार्ट करते हैं फटाफट। देखो भाई जिंक सल्फेट के अंदर अपन डाल दिया जिंक रॉड, ये तो अपन को पता है, ठीक है। जब इस प्रोसेस होगा, जब ये प्रोसेस होगा बेटा, जिंक सल्फेट में हम जिंक का रॉड डालेंगे तो क्या होगा भाई, यहां से इलेक्ट्रॉन, जिंक के रॉड से जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या होगा, ऑक्सीडाइज होना स्टार्ट होगा। क्या होगा बेटा, जिंक रॉड जो है पूरा का पूरा ऑक्सीडाइज होना स्टार्ट होगा। जब ऑक्सीडाइज होगा तो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, तो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो इस सॉल्यूशन के अंदर तो नहीं आएंगे, इलेक्ट्रोड में ही रहेगा, ठीक है, किसमें रहेगा, रॉड में ही रहेगा। जब रॉड में ही रहेगा बच्चे, ठीक है, ध्यान से देखते रहना, जब रॉड में रहेगा तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इस तरीके से होगा, ये देखो भाई इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन निकाला, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन निकाला, जब दो दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो भैया यहाँ पे जिंक का जो रॉड था बेटा, जिंक का रॉड से जिंक टू प्लस चार्ज जो आयन है इस सॉल्यूशन के अंदर आ जाएंगे, किसमें, जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन में आ जाएगा। क्लियर आ जाएगा। अब जब आया तो टू इलेक्ट्रॉन क्या करें, ये जो इलेक्ट्रॉन इस तरीके से फ्लो करते हुए, फ्लो करते हुए बेटा आगे जाएगा, ठीक है, अब आगे जाया, ये इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हुए आगे जाया, जब आगे जाएगा बेटा तो ये इलेक्ट्रॉन फ्लो करते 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 बेटा ये इस साइड पे आ जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन जब फ्लो किया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन आ रहा है, इलेक्ट्रॉन बोल रहा है भाई मैं इधर नहीं रहेगा, मेरा इधर कोई नहीं है, बोलेगा मैं जिंक की साइड में, इलेक्ट्रॉन बोलेगा कोई नहीं है, मैं जो है कॉपर की साइड में ही जाऊंगा। तो कॉपर बोलेगा भैया आजा चल मेरे साथ ही रह ले, क्या बोलेगा कॉपर मेरे साथ ही रह ले। तो वो क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रोड में, अपने रॉड में जगह देगा। तो इलेक्ट्रॉन कहां पे आ गए हैं, इस तरीके से यहां पे आ गए हैं भैया इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे दो दो इलेक्ट्रॉन लिख लेना भाई, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं जिंक के से, जिंक रॉड से में दो इलेक्ट्रॉन जो है निकलते हैं। क्लियर सारे बच्चों को, जिससे जिंक टू प्लस चार्ज बनता है। ठीक है, देखो अब जिंक का रॉड जो है किसमें आ गया बेटा, एक साइड हम पहले खत्म कर लेते हैं, ध्यान सुनना बच्चे, एक साइड पहले अपन खत्म कर लेते हैं। देखो भाई साहब, जब जिंक का जो टू प्लस चार्ज था जिंक के सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर आ गया, किसमें आ गया, जिंक सल्फेट के जो सॉल्यूशन में आ गया। तो देखो भाई क्या हमारा जो जिंक था, हमारा जो जिंक था, हमारा जो जिंक था वो जिंक टू प्लस चार्ज में डिसोसिएट हो सकता है, बिल्कुल बच्चे, सल्फेट में भी डिसोसिएट हो सकता है ये इस प्रकार से, ठीक है, एसओ फोर में भी डिसोसिएट हो सकता है। ठीक है, तो जब हम बात करेंगे जिंक टू प्लस चार्ज, अब इसमें जिंक टू प्लस चार्ज और आ जा रहा है, जिंक ऑलरेडी क्या बेटा टू प्लस चार्ज है, ये सॉल्यूशन के अंदर ऑलरेडी टू प्लस चार्ज है, ठीक है, जिंक टू प्लस चार्ज है, और इसमें बेटा जिंक टू प्लस चार्ज और आ रहा है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जो सॉल्यूशन है, पूरा का पूरा यहाँ पे जो विलयन है बेटा वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। क्या होगा बेटा, पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। तो मैं क्या बोल दूं, ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन जो है बच्चे क्या होने वाला है, पॉजिटिव चार्ज होने वाला है। क्या बच्चे, पॉजिटिव चार्ज होने वाला है। बिल्कुल सर, बिल्कुल होने वाला है, बिल्कुल होने वाला है। एक साइड पहले खत्म कर लेते हैं, उसके बाद दूसरी साइड पे जाएंगे बच्चे, ध्यान से सुनना, ठीक है। एक साइड पहले खत्म कर लेते हैं, ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन जो है पॉजिटिव चार्ज होगा। क्या सॉल्यूशन होगा भैया, पूरा पॉजिटिव चार्ज सॉल्यूशन होगा। क्या होगा, सॉल्यूशन होगा, विलयन पूरा होने वाला पॉजिटिव चार्ज। क्लियर। अब देखो भाई कि भैया जिंक जो हमारा था, जिंक टू प्लस चार्ज था, जब निकला जिंक टू प्लस चार्ज आयन जब सॉल्यूशन के अंदर आया तो इस इलेक्ट्रोड के अंदर कौन से चार्ज आ गए, माइनस चार्ज। इलेक्ट्रॉन क्या होता है बच्चा, माइनस चार्ज होता है। तो भैया हमको जिंक के रॉड में क्या मिलेगा, माइनस चार्ज देखने को मिलेगा, माइनस चार्ज देखने को मिलेगा, इस तरीके से माइनस चार्ज देखने को मिला। अब इस इलेक्ट्रोड में माइनस चार्ज है तो मैं क्या इसको कैथोड बोलूं कि एनोड बोल दूं, कैथोड बोलूं कि एनोड बोल दूं? तो सारे बच्चे बोल रहे होंगे यहाँ पे भैया हम सर क्या इसको कैथोड बोल दें क्योंकि यहाँ पे माइनस है, तो सारे बच्चे गलत होंगे यहाँ पे, क्योंकि मैंने लास्ट लेक्चर में बहुत गजब तरीके से बोला हुआ है कि भैया जहां पे ऑक्सीडेशन होता है वो हमारा जो होता है एनोड, और जहां पे रिडक्शन होता है बेटा, जहां पे अपचयन की प्रक्रिया होती है उसको अपन बोलते क्या है, क्या बोलेंगे बच्चे, आ, कैथोड। क्या बोलेंगे, कैथोड बोलेंगे। क्लियर सारे बच्चों को? जहां पे ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है उसको हम एनोड बोलते हैं। यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रही है, यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रही है, तो निकल रही है मतलब यहां पे ऑक्सीडेशन हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो मैं क्या बोलूं बच्चे, क्या मैं बोल दूं ठीक है, क्या मैं बोल दूं यहाँ पे कि यहाँ जो प्रोसेस हो रहा है बेटा, यहाँ पे ऑक्सीकरण हो रहा है। क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है। इस पे क्या हो रहा है बच्चे, ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है, ऑक्सीकरण हो रहा है, ये बात एकदम क्लियर है। जब यहां से इलेक्ट्रॉन निकली तो भैया इस वाले पर ऑक्सीकरण होता है, मेरे को पता है, मेरे को पता है बेटा कि भाई साहब जहां पे ऑक्सीकरण होता है उसको अपन क्या बोलेंगे, एनोड बोलेंगे, ठीक है, अपन जो एनोड बोलेंगे। यही डिफरेंस याद रखना बेटा, यही कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि भाई Electrochemical Cell के अंदर, विद्युत रासायनिक सेल के अंदर क्या है, जो इलेक्ट्रोड होता है नेगेटिव चार्ज होता है, तो हमारा वो कैथोड है कि एनोड है। बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, तो बच्चे ये इलेक्ट्रोड जो है, जो रॉड है, वो नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है, वो नेगेटिव चार्ज होता है। लेकिन जो हमारा साइड बोलेंगे, जब वो एनोड और कैथोड की बात होगी तो वहां पे क्या बात करेंगे, जहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगी वो हमारा क्या होगा, एनोड होगा। यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रही तो ये साइड हमारा क्या होगा, एनोड होगा। क्लियर, सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। देखो भाई साहब क्या हुआ, ये इलेक्ट्रॉन इस तरीके से निकल रहा है बच्चे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जब निकल रहा है, ये इलेक्ट्रॉन निकला और कहां पे आ गया, कॉपर की साइड पे आ गया, तो कॉपर क्या किया, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया, कॉपर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया। कैसे एक्सेप्ट किया, इस नेगेटिव चार्ज को कैसे एक्सेप्ट किया, इसके पीछे का साइकोलॉजी देखो भैया ध्यान से देखो, ये कॉपर टू प्लस चार्ज है, कॉपर टू प्लस चार्ज है। अब ये कॉपर टू प्लस चार्ज क्या किया, कॉपर टू प्लस चार्ज जो है और सल्फेट, ठीक है, माइनस चार्ज में जाएगा, माइनस चार्ज में जाएगा, जिससे ये जो क्या होगा, डिसोसिएट होने के बाद, ठीक है। अभी कॉपर टू प्लस चार्ज यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, इलेक्ट्रॉन में क्या होगा, अट्रैक्ट होगा, आकर्षित होगा। और जब आकर्षित होगा तो इसके आसपास इस तरीके से क्या होगा, चिपक जाएगा। क्या होगा बच्चे, ये चिपक जाएगा, क्योंकि भैया पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन तो होगा ही होगा। क्या होगा बच्चे, अट्रैक्शन जो यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। जब अट्रैक्शन होगा तो ये इस तरीके से चिपक जाएगा और इस तरीके से क्या होगा, यहाँ पे वेट जो है बढ़ने लगेगा, वेट जो है बढ़ने लगेगा, भारी जो है होने लगेगा क्या, कॉपर का रॉड, ठीक है। तो मैं क्या बोल दूं, जब कॉपर टू प्लस चार्ज अपन अभी देखा है, कॉपर टू प्लस चार्ज जो जब दो इलेक्ट्रॉन लेता है तो वो प्रोसेस क्या कहलाता है, रिडक्शन कहलाता है। बच्चे यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होने वाला है हमारा जो है अपचयन की प्रक्रिया होने वाली है। क्या सर अपचयन की प्रक्रिया होने वाली है? बिल्कुल बच्चे, क्या होने वाली इधर अपचयन की प्रक्रिया होने वाली है, अपचयन होने वाला है। अब ध्यान से देखो कि भाई यहां से कॉपर टू प्लस चार्ज जो है निकल निकल के कहां पे जा रहा है, इस रॉड में चिपक जा रहा है। कॉपर टू प्लस चार्ज निकल निकल के रॉड के अंदर चिपक जा रहा है। जब चिपकेगा बच्चे तो इसके अंदर जो है कॉपर टू प्लस चार्ज की कमी हो जाएगी, कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर कॉपर टू प्लस चार्ज की कमी हो जाएगी, तो किसकी अधिकता होगी, सल्फेट माइनस चार्ज की, एसओ फोर माइनस चार्ज की अधिकता होगी। तो मैं क्या बोल दूं, ये जो सॉल्यूशन है पूरा का पूरा कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन जो होगा वो क्या होने वाला है, नेगेटिव चार्ज होने वाला है, नेगेटिव, नेगेटिव चार्ज वाला होने वाला है। तो बिल्कुल बच्चे यही होने वाला है, क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होने वाले हैं। क्लियर सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से ये सारे फंडे आपको क्लियर हुए होंगे, ठीक है। छोटी छोटी चीजें बच्चे जब इसको आप ना एग्जाम्स के अंदर लिखोगे और जब एग्जामिनर आपका कॉपी चेक करेगा ठीक है, आपके जो आंसर शीट चेक करेगा तो भाई उनको समझ में आ जाएगा। ये डायग्राम ऐसे बना दोगे ना भाई, पांच नंबर तो ऐसे खुशी होके दे दें, ठीक है, मजा आएगा। देखो ध्यान से इस तरीके से आप बना देना, ठीक है। माइनस चार्ज होगा, इस पे अपचयन की प्रक्रिया होगी, इस पे जो है ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होगी। क्लियर सारे बच्चों को ये सारी बातें एकदम जो छोटी छोटी बातें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक और फंडे बात कर लेते हैं, देखो ध्यान से, ठीक है। जब इसको हम जो क्या बोल सकते हैं, इसको मैं एनो कैथोड बोल दूं, इसको मैं कैथोड बोल दूं, बिल्कुल सर अपन बोल ही सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कैथोड बोल दूं, ठीक है, कैथोड बोल दूंगा। तो ये हमारा बच्चे क्या हुआ, हाफ सेल हुआ, ये हमारा जो है हाफ सेल हुआ, ठीक है। हाफ सेल मतलब ऑक्सीडेशन हाफ सेल, ऑक्सीकरण अर्ध सेल, भैया यहाँ पे अपचयन अर्ध सेल, इस साइड में अपचयन हुआ, इस साइड में ऑक्सीकरण हुआ, ठीक है। अब देखो जब इलेक्ट्रॉन जो है इस तरीके से फ्लो होना स्टार्ट हुआ, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जब फ्लो हुआ, फ्लो हुआ, फ्लो हुआ, निकला, तो भैया हमारा जो करंट होता है, हमने physics में पढ़ा हुआ है, हमारा जो करंट होता है इलेक्ट्रॉन की दिशा के विपरीत दिशा में उत्पन्न होता है। जिस दिशा में इलेक्ट्रॉन चलती है उसकी विपरीत दिशा में क्या होता है, करंट का फ्लो होता है। तो मैं क्या बोलूं भैया, करंट जो इसकी विपरीत दिशा में जनरेट होगी, इस तरीके से करंट हो रही है जनरेट, करंट क्या हो जा रही है बच्चे, बन रही है, ठीक है, करंट बन रही है। तो मेरे को ये बता दो बच्चे, जब करंट बन रही तो क्या ये बल्ब, क्या ये बल्ब जलने वाला है? तो बिल्कुल सारे बच्चों भाई कमेंट सेक्शन में लिख दो, हाँ सर बिल्कुल ये बल्ब जो है बहुत जगमगा के जलने वाला है, ठीक है, जगमगा के पूरा जलने वाला है। लेकिन बच्चे ये सारी चीजें जलने तो वाली है, ठीक है, जलने वाली, लेकिन यहाँ पे कुछ कमी है, ठीक है। वो सारे बच्चे ये कमी को फाइंड आउट करें कि क्या कमी है। ये चीज मेरे को ये बता दो कि भाई ये जो हमारा जो विद्युत रासायनिक सेल है, क्या ये कंटिन्यू कंटिन्यू ये बल्ब जो है जलता रहेगा कि नहीं जलता रहेगा? ये सारे बच्चे क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में बताइएगा बच्चे। इसी के साथ जो है हम ये लेक्चर अभी खत्म करेंगे, क्योंकि इसको जो है और एक्सप्लेनेशन बच्चे इसका बाकी है, ठीक है। अभी लेक्चर बेटा हम यहीं पे खत्म करेंगे। ये पूरा आप लोग बच्चे कॉपी के अंदर बहुत जबरदस्त तरीके से नोट कीजिएगा। इसके आगे का लेक्चर बच्चे आप लोग कंटिन्यू कर सकते हो, बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से कंटिन्यू करना बच्चे, क्योंकि ये पूरा अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी पांच नंबर के अंदर बच्चे आपने ढाई नंबर का ही कंप्लीट किया है, ठीक है, ढाई नंबर का ही कंप्लीट करके अगर आपको टोटल फाइव में फाइव ही नंबर लाने हैं, पांच में पांच लेने बेटा, तो आपको जो एकदम प्रॉपर तरीके से डायग्राम बनाना होगा, प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेनेशन देना होगा, तभी तो पांच नंबर मिलेंगे भैया, ठीक है। तो आप क्या कीजिएगा, इतना अभी कर लीजिए। आने वाले लेक्चर में बेटा हम जो इसके नेक्स्ट लेक्चर होंगे वहां पे मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे क्या कमी थी, इस प्रोसेस के अंदर क्या कमी थी। अगर जिन बच्चों को समझ में आया होगा तो वो बच्चे क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप वहां पे क्या चीज कमी है, इस प्रोसेस के अंदर क्या कमी है, हमको क्या और चीजें करनी पड़ेगी, क्या ये बल्ब जो है कंटिन्यूसली जलेगा कि नहीं जलेगा, ये सारी चीजें आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी के लिए बच्चे अलविदा।